हेलो दोस्तों, welcome to be aware coaching points. Latest अभी करंट इशू है कि इसरो ने लॉन्च किया है फर्स्ट 2021 का P S L V C fifty one launch किया है। स्टूडेंट्स, मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि इंडिया, भारत एक ऐसा देश है जो विश्व के तेरह या पंद्रह, तेरह या चौदह पंद्रह देशों के अंदर आता है जो अपना खुद का सैटेलाइट लॉन्च करते हैं, एक के बाद एक कंटिन्यू हर साल लॉन्च करते हैं। उनके पास अपना स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन होता है और इसी तरह से नासा जिस तरह से है, और कुछ देश ऐसे भी हैं जिनके पास अपना रिसर्च, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। उन लोग, वो लोग क्या करते हैं, किसी भी देश के साथ कंट्रीब्यूट करके अपना सैटेलाइट्स को लॉन्च करते हैं। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इंडिया का जो है इंडियन स्पेस ऑर्गेनाइजेशन, इसरो जिसे कहा जाता है, उसने लॉन्च किया है पोलर सैटेलाइट, लॉन्च किया है vehicle, polar satellite launch vehicle किया है P S L V C fifty, ये इसकी फुल फॉर्म है। With the load of primary satellites, primary satellites के साथ, प्राथमिक सैटेलाइट्स के साथ में क्षितिज धवन से लॉन्च किया है और ये इंडिया की फर्स्ट, फर्स्ट लिफ्ट ऑफ है, ठीक है ना, 2021 की नेशनल स्पेस स्टेशन से। और इसी के साथ इसरो जो है, इसरो वो है जो हमारा Indian space research organisation, Indian space research organisation का फॉर्मेशन कब हुआ था, तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ में इसका फॉर्मेशन हुआ था। ठीक है, अभी हमारे वर्तमान में जो चेयरपर्सन है वो के सिवान है। के सिवान जी हमारे, के सिवान जी हमारे चेयरपर्सन हैं इसरो के। और इसरो का एक पोर्ट है जिसे Satish Dhawan D S D S कहा गया है, डी एस डी क्षितिज धवन सिवान। तो ये हमारा एक पोर्ट है, प्राइमरी पोर्ट, जहाँ से हम सैटेलाइट्स को लॉन्च करते हैं। और इसी के साथ में ये जो हमारा सैटेलाइट लॉन्च किया है P S L V fifteen, इसके साथ में हम टेन पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। प्राइमरी प्राइमरी सैटेलाइट है जो प्राथमिक सैटेलाइट है, इसे कॉल, इसको कॉल किया गया है अमेजोन, अमेजोनिया वन, अमेजोनिया वन किया गया है। और ये ब्राज़ील के लिए लॉन्च किया गया है, ब्राज़ील के द्वारा। ब्राज़ील की डेलीगेशन टीम भी यहाँ पे, प्रतिनिधिमंडल भी मौजूद था जब ये लॉन्च किया गया था क्षितिज धवन में। और इसके साथ अट्ठारह, अट्ठारह पैसेंजर, अट्ठारह पैसेंजर सैटेलाइट्स भी लॉन्च किए गए हैं क्षितिज धवन से। इसमें श्री हरिकोटा, क्षितिज धवन स्पेस सेंटर श्री हरिकोटा से लॉन्च किए गए हैं। अमेजोनिया, अमेजोनिया वन जो है उसका वेट है 637। ये ऑप्टिकली अर्थ को ऑब्जर्वेशन करेगा सैटेलाइट। ये ऊपर से देखिए, कहने का मतलब है ऑप्टिकली, ऑप्टिकली अर्थ का मतलब हो गया कि ऊपर से जो पृथ्वी को ऑब्जर्व करेगा कि उसमें कृषि के लिए जैसे यूज़ में लिया जाएगा या फिर क्लाइमेट के लिए लिया जाएगा। और मेनली डेडिकेटेड जो है वो ministry of science, ministry of science जो ब्राज़ील की है उनके लिए है, रिसर्च के लिए ये सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है। ठीक है, नेशनल Institute of Space Research के द्वारा इसका किया गया है। और P V C L V, P S L V C fifty one जो है अमेजोनिया फर्स्ट, ये इंडिया की न्यू स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है जो गवर्नमेंट बॉडी ही है as a department of space new space India limited N S one N S L N S I L के द्वारा लॉन्च किया गया है। और ये कॉमर्शियली, कॉमर्शियली अरेंजमेंट है फर्स्टली, और ये एक नॉन गवर्नमेंट बॉडी है जो इसके साथ मिलके गवर्नमेंट की बॉडी के साथ मिलके वर्क कर रही है। प्राइवेट, प्राइवेटाइजेशन के तहत हुआ है ये सब। और इनमें जो है इसरो ने इसके साथ में सॉलिड स्टेप उठाया है जो बूस्ट और order of to ISRO. ISRO ने डी एल वी अच्छा सा कह सकते हैं कि इसके साथ में अच्छे कैमरे लगाए गए हैं ताकि हर चीज़ को ऑब्जर्व किया जा सके। और इन्होंने न्यू सैटेलाइट के साथ इंडिया के थ्री सैटेलाइट्स भी इन्होंने अपने साथ भेजे हैं, ठीक है ना स्टूडेंट। इंडिया के तीन सैटेलाइट हैं, एक सैटेलाइट है यूनिटी सैट ए और दूसरा है सेट क्षितिज, क्षितिज धवन सेट, और यूनिटली है उसके ऊपर यूनिटी स्टेट है उसके ऊपर भगवत गीता की तस्वीर लगाई गई है, और सेट क्षितिज शैट धवन है इसके ऊपर नरेंद्र मोदी जी की तस्वीर लगाई गई है, क्योंकि इसने इस कंपनी ने जो एन एस जो हमारी ये न्यू स्पेस इंडियन लिमिटेड है इसके द्वारा श्री सेट के ऊपर नरेंद्र मोदी जी की तस्वीर लगाई गई है, क्योंकि उन्होंने प्राइवेटाइजेशन किया गया था। इसके तहत दूसरी कंपनियां भी स्पेस के लिए काम कर सकती है और इसलिए उनको डेडिकेटेड किया गया है। और यूनिटी के ऊपर यूनिटी के ऊपर श्रीमद् भगवत गीता की तस्वीर लगाई गई है। इसके साथ में चौदह और इंडिया के साथ चौदह और हैं एन एस I ने एन एस I L ने लॉन्च किए हैं। और ये क्लेम करते हैं कि provide the radio station radially radially services दी जाएगी। और इसमें ये भी बोला गया है कि ये टोटल ट्वेंटी सैटेलाइट्स थे, पर कुछ टेक्निकल इशू के कारण कुछ को रोका भी गया है, दो सैटेलाइट्स को, ठीक है ना। और ब्राज़ील की जहाँ तक हम बात करते हैं तो ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं जायर बोली सो नांग नाम नारो बोलीसोनारो, जिन्होंने पीएम मोदी ने उनको ट्वीट करके बधाई भी दी है इसके बारे में। और ब्राज़ील जो है साउथ अमेरिका का एक कंट्री है, country in South America, South America की कंट्री है, उसका कैपिटल जो है ब्राज़ील, ब्राज़ीला, ब्राज़ीला है। और 26 स्टेट का यूनियन है और करेंसी वहाँ पर रेडे है और बी आर एल बैरल जिसे कहा जाता है, B R L, B R L उसकी करेंसी है बैरल, ठीक है दोस्तों। Thank you so much for joining us.